हाय दोस्तों, मैं फिर से आ गया हूँ एक वीडियो के साथ जो आप लोगों को बहुत अच्छा लगने वाला है। क्या ऐसा भी हो सकते थे कि एक, एक किसी भी फ़ोटोज़ का background change करने के लिए एक टच ही काफ़ी है? हमारा मन में यह सोच है। और दूसरी बात, हर कोई तो कंप्यूटर को यूज़ कर लेते हैं कि बस फ़ोटोज़ का background change कर ले, लेकिन उसके लिए कितना सारा मेहनत करना पड़ता है कि हमारा शरीर में जितने सारे अंग हैं उसे टच करके पहला मार्क करके फिर ही background रिमूव हो सकता है। लेकिन मैं एक ऐसा टिप्स लाया हूँ आज आपके सामने कि बस एक ही टच पे, एक ही टच पे अपना फ़ोटोज़ का background change कर सकते हैं और आपकी दोस्त, फ्रेंड्स, किसी को भी पता नहीं चलेगा कि इसका background जो है रिमूव किया हुआ है। लेकिन वो कैसा करेगा, किसके ज़रिए करेगा, मैं वो बता दूंगा मेरे वीडियो के लास्ट में, और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी उस ऐप का दे दूंगा जिसको आपको बेहतरीन पसंद आने वाला है। और एक बात है डेली की तरह कि अगर मेरे चैनल को अभी तक लाइक नहीं किया और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और पास वाले बेल बटन को ज़रूर दबाना ताकि मेरा नेक्स्ट वीडियो कुछ जानकारी साथ आए तो आप तक ज़रूर पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि ऐसा कौन सा जादुई छड़ी है जो एक टच में आपका background change करता है। जादू तो नहीं है पर कुछ ऐसा ट्रिक्स है जो एक टच में आपका background change कर देगा। तो चलिए आप वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए आप वीडियो की तरफ बढ़ते हैं कि एक टच में कैसा अपना background फ़ोटोज़ का change कर सकता है। वीडियो में पहले ही बताया है कि बस एक टच और आपका background change. लेकिन इससे पहले बता दूं कि आपको तो पता ही है कि किसी भी photo का background change करने के लिए एक ऐप्स की ज़रूरत होता है जिसे इंस्टॉल करना पड़ता है, फिर तभी आप कर सकोगे। लेकिन वो ऐप्स मैं वीडियो के लास्ट में बता दूंगा कि किस तरह से उसे डाउनलोड करना है और किस तरह से चालू करना है, और उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। आपने थंबनेल भी देख लिया है आज का टॉपिक क्या है। तो चलिए मैं आज उसी टॉपिक को करके दिखाता हूँ कि किस तरह करना है। तो आपको क्या करना है, एक ऐप्स को ओपन करना है। जैसा आप ओपन करोगे, ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से कैमरा का इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने। लेकिन आपको सीधा गैलरी में चला जाना है और गैलरी में जाने के बाद रिसेंट गैलरी में जाना है। मैं गैलरी में जाता हूँ अपना, तो ये देख लीजिए मेरा यहाँ एक फ़ोटोज़ है, मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद देखिए मेरा photo आ चुका है। आप बड़ा करना चाहते हैं या छोटा करना चाहते हैं, इस तरह से आप कर लीजिएगा। करने के बाद आपको जैसे कि मेरा ये फ़ोटोज़ इधर है तो मैं ऐसा करता हूँ, अच्छे से मैं अपना सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ टिक पे ओके कर देता हूँ। टिक मार्क पे थोड़ा प्रोसेसिंग मोड में जाएगा, दो तीन सेकंड इस पर टाइम लेता है, तब तक आपको इंतज़ार कर लेना है।
ये देखिए प्रोसेसिंग हो रहा है। दो, दो, दो से तीन या चार से पाँच सेकंड टाइम ले सकता है, किसी का थोड़ा ज़्यादा भी ले सकता है। आप देख पा रहे हैं जिस तरह से। अब, अब फ़ोटोज़ का आपको क्या पूछ रहा है कि हेयर कलर, आप देख पा रहे हैं, लेकिन मुझे तो हेयर कलर चाहिए नहीं और आपको भी शायद नहीं चाहिए होगा, क्योंकि जैसा हेयर कलर है वैसा अच्छा है। तो आपको सीधा यहाँ background में चला जाना है। जैसे आप background पे एक टच करोगे तो देखिए आपका जो पूरा फ़ोटोज़ का background है वो रिमूव हो चुका है। लेकिन आपको करना क्या है, आपको इसको अपने ढंग की तरफ से बैठा लेना है। कहाँ आपको मतलब किस background पे सेट करना है। जैसे यहाँ एक है, अगर यहाँ आप टावर की, अब तो टावर के बराबर है नहीं कि इसके लेवल लगाएंगे, तो अगर यहाँ लगाना है आपको तो थोड़ा ऐसे नीचे कर लेना है और इस तरह से, इस तरह से लगाना है। दूसरा भी background है, जैसे नीचे देख पा रहा है ये एक है, अब यहाँ भी लगा सकता है ऐसा। दूसरा यहाँ भी एक है, जैसे कि यहाँ बहुत अच्छा जज रहा है, देख लीजिए। उसके बाद अगर ये भी पसंद नहीं आया आपको, यहाँ भी लगा सकता है, ये photo में यहाँ भी लगा सकता है। जैसे कि मेरा photo यहाँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, अब भी ऐसा लगा सकता है दीवार में। और लगाने के बाद आपको क्या करना है मैं भी बता रहा हूँ। अब देखते हैं और भी सारे हैं, जैसे कि मुझे तो ये देखिए, मुझे तो कोई भी मतलब हर कोई पसंद है, हर, हर चीज़, हर background चॉइस है, लेकिन ये आपके ऊपर है आपको कौन सा background चाहिए। बहुत सारे हैं इस पर, अब जिस, जिस background को लगाना चाहे उसी तरह आप लगा सकते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, अगर आपको लगे कि मुझे ये वाला background मतलब नहीं चाहिए, अगर मुझे अपना मतलब अपना कुछ और लगाना है तो आपको क्या करना चाहिए, यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि ये स्किन कलर, स्किन कलर पे चला जाना है। एक बार स्किन कलर पे जाओगे, पहले जैसा फ़ोटोज़ था वैसा आ चुका है, लेकिन यहाँ से आपको जाना है, ये वाला दिख रहा है कस्टम background, आपको कस्टम background पे एक बार ओके करना है। जैसे आप वो करोगे तो आप देख पा रहे हैं photo के पीछे कोई background है नहीं, ये बिल्कुल रिमूव हो चुका है। आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ से आप कैसे डालोगे, यहाँ से आपको नीचे जाना है सेट कस्टम background में, ये प्लस वाला मार्क देख पा रहे हैं, सेट कस्टम background, तो आपको सेट कस्टम background पे ओके करना है। जैसे आप सेट कस्टम background पे ओके करोगे तो यहाँ पूरा आपका शो हो जाएगा। और यहाँ से मैं जा रहा हूँ, मुझे कुछ दूसरा लगाना है तो यहाँ से रिसेंट में जा रहा हूँ। इसके बाद मैं गैलरी में जा रहा हूँ। गैलरी में जाने के बाद मैंने कुछ डाउनलोड करके रखा है, मैं दिखाता हूँ कि मुझे कहाँ फ़ोटोज़ लगाना है। जैसा, जैसा आपकी मर्जी, जिस जगह आप लगाना चाहते हैं। जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको, मुझे मान के चलो यहाँ लगाना है, वो आपके ऊपर है आप कहाँ लगाना चाहते हैं। तो आप यहाँ से भी इसको सेम प्रोसेस से छोटा या बड़ा कर सकता है। बड़ा करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ फिर से वही टिक मार्क पे ओके कर लेना। टिक मार्क पे जैसा आप वो करोगे तो आप देख सकते हैं हो चुका है। तो जैसे यहाँ पेड़ है तो मैं इस जगह पे लगा लूँगा तो शायद अच्छा दिखेगा, और आपकी मर्जी, आप इस साइड में भी लगा सकता है, ऐसा भी लगा सकता है, ऐसा भी लगा सकता है, जैसा भी हो। फिर उसके बाद क्या करना है, तो आपको और एक बात बता दूं कि ये जो ऐप्स है इसका और एक फेस है, मैंने आपको नहीं बताया। ये बहुत ही मज़ेदार ऐप्स है और बहुत ही काम काम वाला ऐप्स है। तो मैं आपको बता रहा हूँ अभी कि ये जो देख पा रहे हैं, ये जो इस साइड में है background ब्लर, तो ये background ब्लर क्या है काफ़ी लोगों को अभी बोलने से ही समझ में आ गया है कि ये क्या चीज़ है, और काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आया, इसलिए मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए जैसे किया वो पहले वाला photo आ गया है। तो यहाँ से आप अपना फ़ोटोज़ का ब्राइटनेस है उसे आप बढ़ा सकते, हाई कर सकते हैं या लो कर सकते हैं, देख लीजिए। तो किसी को लगेगा कितना मतलब कोई बड़ा कैमरा से photo शूट किया होंगे। ये देखिए मोबाइल का photo किसी को पता भी नहीं चला। तो जैसा आपको चाहिए वैसा रख लेना है। मैं नॉर्मली रख लेता हूँ, उसके बाद चला जाता हूँ फिर से कस्टम में। कस्टम में जाने के बाद अगर मुझे ये पसंद है तो इसको ही सेव कर लेता हूँ, और इसको नहीं पसंद है तो रिटर्न कैसे जाता है मैं उसको भी बताता हूँ कि फिर से रिटर्न background में कैसा जाना है, जो ऐप्स का background है। लेकिन यहाँ से आपको फिर से वही स्क्रीन का स्क्रीन स्क्रीन वाले पे जाना है, स्क्रीन कलर पे। जब वहाँ आ जाओगे आप तो यहाँ आपको background का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको ये background पे आ जाना है। background पे आने के बाद आपको जो पसंद है मैं बता रहा हूँ डाउनलोड करके। ये देखिए मुझे अपना ये वाला पसंद है तो मैं यहाँ सेव कर लेता हूँ। ये देखिए कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि background पे मतलब कुछ change किया हुआ है। अगर कुछ इस तरह से आप कर दोगे फेसबुक या किसी भी सोशल मीडिया, ट्विटर या किसी भी साइट पे आप छोड़ते हैं तो आपका फेस फेसबुक फ्रेंड जो है वो भी सोचेगा कितना अच्छा फ़ोटोज़ निक, निकाला है इनके, लेकिन उन्हें इतना भी नहीं पता होगा कि इसने ये background change करके किया है। लेकिन एक बात है, इसे सेव कैसा करोगे मैं अब वो बताने वाला हूँ, अभी तक नहीं बताया हूँ। आप अपने हिसाब से बैठा लीजिएगा। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ से ये वाला जो सेव वाला बटन दिख रहा है इस पर आपको एक बार ओके कर देना है। जैसे आप ओके करोगे इस तरह से इंटरफेस आएगा, और जो तीन नंबर पे ऑप्शन है, जो तीन नंबर पर ऑप्शन उसे एक बार ओके कर लेना है। जैसा वो करोगे ये देख लीजिए सेव दिखा दिया है, तो ये फ़ोटोज़ जो है आपके गैलरी में सेव हो चुका है। अब अब चलते हैं कि इसको इंस्टॉल कैसे करते हैं। अब दिखाता हूँ, अब वो जो photo है अब वो गैलरी में जा सकता है, जाके देख सकता है। लेकिन एक बात है कि अब इसे इंस्टॉल कैसा कर सकता है मैं बता रहा हूँ अभी आपको। इसके लिए क्या करना है, चला जाना है आपको प्ले स्टोर में। ये देख पा रहे हैं प्ले स्टोर, आपको में ये लीजिए प्ले स्टोर में आ चुका हूँ। और प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ लिखना है, आप देख लीजिए सर्च गूगल पे में लिखना है, मतलब स्पेलिंग अच्छा से देख लीजिएगा। यहाँ लिखना है T E L E P O R T, teleport. मेरा पहले से है इसलिए आगे है P H O T O photo. तो इतना लिखने में से जब आप इतना ही लिखोगे तो आ जाएगा, नहीं आता तो लिख देना है यहाँ editor, E D I T O R editor लिख देना है, teleport photo Editor. और इसको पहले वाले ऐप्स को आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि मेरा पहले से इंस्टॉल है, जैसे ये इंस्टॉल हो जाएगा तो आपको वो सेम प्रोसेस है, आपको उस तरह से कर लेना है। लेकिन एक बात है, कि जब आप पहले चालू करोगे तो कुछ एलो ऑप्शन, एलो का ऑप्शन मांगेगा, तो आपको उसे दे लेना है। और एक बात है कि अगर आप मेरे चैनल में अभी नया है तो शेयर और शेयर और लाइक ज़रूर कर ले और साथ में सब्सक्राइब कर देना, बेल बटन घंटी को ज़रूर दबाना, ताकि अगर हम कुछ अच्छा और लाते हैं सीखने के लिए नेक्स्ट वीडियो में तो आप तक ज़रूर पहुंच जाए। और अगर इसी वीडियो से आप कुछ सीख पाया है तो मेरे कमेंट बॉक्स में आके ज़रूर कुछ लिखना, ताकि नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए मुझको भी अच्छा लगे कि किसी को कुछ सिखा पाया हूँ। अगर किसी के लिए भी ये वीडियो से हेल्पफुल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। तो चलिए दोस्तों, अब लेते हैं विदा, अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट किसी टॉपिक में किसी जानकारी के साथ। तब तक दीजिए इजाज़त।